नमस्कार, हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है प्यारे वच्चो, आज की कक्षा में हम साहिर लुध्यानवी जी द्वारा रचित गीत साथी हाथ बढ़ाना के बारे में पढ़ेंगे कवीता शुरू करने से पहले कवी परीचय संक्षिप्त में जान लेते हैं अब्दुल है साहिर है, इनका जन्म जागिरदार परिवार में हुआ था, उनके पिता अत्यंत धनी व्यक्ति थे किन्तु माता पिता में अलगाव होने के कारण इन्हें अपनी मा के साथ रहने को विवश होना पड़ा था इन्होंने अपने दिन अत्यंत गरीबी में व्यतीत किये, इनकी सिक्षा लोध्याना के खालसा हाई स्कूल में पूरी हुई उच्षा प्राप्त करने के बाद इन्होंने कई छोटी छोटी नोक्रियां की सन उन्नी सो तरतालिस में इन्होंने अपना पहला कवीता का संग्रह तलखियां चपवाया सन उन्नी सो पैंतालिस में उन इन्हें उर्दु पत्र, अद्बे लतीफ और शाहकार का संपादक बना दिया गया 25 अक्तूबर 1980 में इनका निधन हो गया तो चलिए अब अपना गीत शुरू करते हैं साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला ठक जाएगा, मिलकर बोज उठाना, साथी हाथ बढ़ाना साथी का अर्थ है दोस्त, बोज का अर्थ होता है वजन या भार यह एक उत्साव अर्थक गीत है, जिसके माध्यम से कवी मेहनतकश लोगों को संबोधित करते हुए कहता है कि व्यक्ति को मिल जुलकर काम करना चाहिए एक व्यक्ति काम करने से ठक सकता है अर्थात यूं कहें कि किसी बड़े काम को करने में एक व्यक्ति को कटिनाई का अनुभव होता है इसलिए हमें मिल जुलकर काम करना चाहिए आगे देखिए हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया सागर ने रस्ता छोड़ा परबत ने शीष जुकाया फौलादी हैं सीने अपने फौलादी हैं बाहें हम चाहें तो चट्टानों में पैदा कर दे राहें साथी हाथ बढ़ाना परबत का अर्थ होता है पहाड या परवत सीस का अर्थ है सिर फौलादी यानि लोहे के समान मजबूत बाहें, बुझाएं, राहें, रास्ते इन पंक्तियों में गीतकार प्रेड़ना देते हुए कहते हैं कि मेहनत करने वाले लोगों ने जब भी मिल जुलकर काम किया है, तब ही उनके रास्ते की रुकावटें अपने आप दूर हो गई हैं मिल जुलकर काम करने वाले लोगों के सामने सागर और परवत भी तिक नहीं पाते हैं, उनके सीने और बाहें फौलादी होती हैं और वे बड़े से बड़ा काम भी सफलता पूर्वक कर लेने की हिम्मत रखते हैं वे तो चटानों में भी रास्ते बनाने जैसा कठिन कारिया भी कर लेते हैं, अतै हम सबको मिल जुलकर कारिय करना चाहिए कहने का भाव यह है कि गीतकार ने मिल जुलकर काम करने और मेहनत के महत्व पर प्रकाश डाला है अगली पंक्तियां देखे, मेहनत अपने लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना, कल गैरों की खातिर की, आज अपनी खातिर करना अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक, अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रस्ता नेक, साथी हाथ बढ़ाना लेख का अर्थ होता है भाग्य गैर यानि पराया या दूसरा खातिर का अर्थ है के लिए नेक का अर्थ है इमानदार या भला इन पंक्तियों में कवी मेहनतकश लोगों से कहते हैं कि मेहनत करना तो हमारे भग्य में लिखा है हमारी मेहनत ही हमारे भग्य का निर्मान करने वाली है अतह मेहनत करने से हमें डरना नहीं चाहिए अब से पहले तुम परायों के लिए मेहनत करते आए हो अर्था तुमारी मेहनत का लाभ तुम्हें गुलाम बनाने वाले व्यक्ति उठाते आए है अब तुम्हें अपने लाब के लिए मेहनत करनी है अब तुम्हारी मेहनत का लाब दूसरे लोग नहीं उठा पाएंगे प्यारे बच्चों, कवी यहां पर सभी मेहनत करने वाले लोगों का सुख और दुख एक जैसा बताते हुए कहते है कि उनका लक्षे सच्चाई के रास्ते पर चलकर सच्चाई को राप्त करना है अतह सभी को मिल जुलकर काम करना चाहिए गीतकार ने मेहनत कर्श लोगों को मेहनत से न डरने की सला दी है और साथ ही यह भी बताया है कि अब उनकी मेहनत का लाब दूसरों द्वारा नहीं उठाया जाएगा आगे देखिए एक से एक मिले तो कत्रा बन जाता है दर्या एक से एक मिले तो जर्रा बन जाता है सहरा एक से एक मिले तो राई बन सकती है परबत एक से एक मिले तो इंसा बस में कर ले किस्मत साथी हाथ बढ़ाना कत्रा का अर्थ होता है बूंद दर्या का अर्थ है नदी जर्रा का अर्थ है कण, सेहरा यानि रेगिस्तान, राई का अर्थ है छोटी सर्सों का दाना, इंसा का अर्थ है मनुष्य और किस्मत का अर्थ है भाग्या प्यारे बच्चों, यहां पर कवी, मेहनतकश लोगों को संबोधित करते हुए, उन्हें मिल जुलकर रहने की प्रेड़ना देते हैं, अर्थात, मिल जुलकर काम करने की प्रेड़ना देते हुए कहते हैं कि, एक्ता में बहुत शक्ती होती है, एक-एक बून्द मिलकर फागर का निर्मान करती है एक एकन मिल जाए तो वह मरुस्थल बना देता है यदि सरसों के छोटे छोटे दाने मिल जाएं तो वे परवत का निर्मान कर सकते हैं इसी प्रकार यदि सभी मनुश्य मिलकर काम करें तो वे भाक्य को अपने वश में कर सकते हैं अतै हम सब को मिल जुलकर काम करना चाहिए कहने का भाव यह है कि गीतकार इस गीत के माध्यम से एकता और मिल जुलकर काम करने की सीख देना चाहते हैं आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद